आज की इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं IDFC first bank के स्टॉक के बारे में। इस बैंक को डिस्कस करने का मुख्य कारण यह है कि जिस प्रकार से इसके ट्रेंड पिछले कई दिनों में दिखे हैं वो काफी सराहनीय रहा है। डिलीवरी 30 परसेंट तक का, लेकिन टेक्निकली स्टॉक ने पिछले वन मंथ में रिटर्न 30 परसेंट, पिछले थ्री मंथ के रिटर्न अराउंड 35 परसेंट तक के रहे हैं। इस समय थोड़ा कॉशन रहने की जरूरत है। यहां देखेंगे तो एक मेजर रेजिस्टेंस है अराउंड फिफ्टी टू फिफ्टी फिफ्टी से लेकर के फिफ्टी टू के प्राइस का एक रेजिस्टेंस, काफी मेजर रेजिस्टेंस है। और जिस प्रकार से इस स्टॉक में एक वी शेप ट्रेंड दिखा है, जहां हमने इस स्टॉक में देखा कि 52 से स्टॉक में एक डाउन ट्रेंड दिखा और स्टॉक ने 29 तक के लेवल्स को टच किए और उसके बाद अगेन देखेंगे तो 50 के आसपास तक के लेवल्स को इस स्टॉक ने टच किया। तो यहां एक पाउच दिख सकता है, स्टॉक रिटेस्ट कर सकता है 42 तक के प्राइस का और उसके बाद ट्रेंड कंटिन्यू दिखेगा। तो मेरा पर्सनली मानना है कि इस समय अगर फ्रेश बाइंग करते हैं तो थोड़ा बचना चाहिए 42 तक के लेवल के लिए। 42 तक के लेवल्स की एक बाइंग अपॉर्चुनिटी हो सकती है। और इस स्टॉक में जो नेक्स्ट टारगेट है वो 60 टू 80 तक के टारगेट श्योरली दिखेंगे। पहला टारगेट इस स्टॉक में 60 का दिखने वाला है, जिसके लिए मैक्सिमम वन मंथ काफी है। और नेक्स्ट टारगेट अगर टू टू थ्री मंथ के लिए होल्ड करते हैं तो 72 से लेकर के 80 तक के लेवल्स दिखेंगे। मेरा पर्सनली टारगेट इस, इस स्टॉक का अगर थ्री ईयर के लिए होल्ड करते हैं तो 200 प्लस तक के इजिली दिखने वाले हैं।